Hello students, myself CS Preeti Singh. बच्चों आज हम बात करेंगे CS executive June 2024 की। अगर आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, डिटेल इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ एक प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, आप उस पर क्लिक करेंगे। june 2024 का ODOP pre exam test, complete detail, last date of registration, तमाम चीजें आपको वहां मिलेंगी। लेकिन यहाँ हम बात करेंगे कि हमें वन देना चाहिए, टू देना चाहिए, दोनों देने चाहिए, क्या छह महीने सफिशिएंट है हमारा ये Both Group देने के लिए। तो हम सारी अब यहाँ पे डिस्कशन करते हैं। सबसे पहली चीज, थर्टीएथ नवंबर तक आपको रजिस्ट्रेशन कराना है अगर Both Group देना चाहते हो। थर्टी फर्स्ट जनवरी तक रजिस्ट्रेशन कराना अगर एक ग्रुप देना चाहते हो जून में। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब दूसरी बात करते हैं, मैम ये बताइए कि हमें Both Group देना चाहिए, Single Group देना चाहिए, फर्स्ट पहले दे सेकंड। मैं सारे कंफ्यूजन क्लियर करती हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं Both Group की। अगर आप Both Group प्रिपेयर करना चाहते हो, जून में देना चाहते हो, तो आपको लेट नहीं करना चाहिए, आपको तैयारी अभी से और आज से स्टार्ट कर देनी चाहिए। मतलब कुल मिला के अगर मैं आपको बात करूँ, अभी नवंबर चल रहा है और आपको ऑन एन एवरेज बीस इक्कीस नवंबर से तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। इक्कीस नवंबर से अगर आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो जून अटेम्प्ट में Both Group दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन रिजल्ट आने के बाद अगर आप डेफर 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 और दिसंबर पूरा निकाल देते हो और जनवरी से या फैब से सोचते हो कि मैं Both Group दूं, तो not possible. अगर आप एक महीने का एडवांटेज लेना चाहते हो तो ड्यूअल एडवांटेज आपको मिलेगा। आप फिफ्टीन ट्वेंटी ट्वेंटी नवंबर से अगर स्टार्ट करोगे तो दस दिन आपको नवंबर के और एक महीना मतलब फोर्टी डेज का आपके पास एक मार्जिन आ जाएगा। तो आप अभी से अपनी तैयारी स्टार्ट करें, इन the month of November से स्टार्ट करें, पहले दिन से स्टार्ट करें। हमारे यहाँ पे जो बैच स्टार्ट होगा वो इसी पॉइंट ऑफ व्यू से होगा, पीक बैच स्टार्ट होगा, डिले नहीं होगा। उसी के साथ साथ इसी तरीके से तैयार किया जाएगा कि Both Group बच्चा जून में आराम से दे सके। अब हम बात करते हैं मैम अगर Single Group देना हो, हमें इतना नहीं बन पा रहा कि हम Both Group दे पाएंगे, तो आप Single Group दे सकते हो, लेकिन पहले ग्रुप वन देना है। ग्रुप टू क्यों नहीं देना, उसका लॉजिक मैं आपको बताती हूँ। देखिए अगर हम बात करें इंस्टीट्यूट की, इंस्टीट्यूट ने कुछ सोच समझ के ग्रुप वन और ग्रुप टू बाद में रखा है। ग्रुप वन में क्योंकि जो पेपर है वो लॉ के हैं और वो बेसिक पेपर्स है, अगर आपके पास उनका बेस नहीं है तो ग्रुप टू में आपको बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। जैसे कि हम ग्रुप वन के पेपर की बात करें, कंपनी लॉ है, JIGL है, सेटिंग अप ऑफ बिजनेस में भी बहुत सारा कंपनी लॉ है और उसी के साथ आपका जो है नेक्स्ट प्रैक्टिकल पेपर है। अगर हम बात करें आपकी ग्रुप टू की, तो ग्रुप टू में आपका ECIPL है, आपका CMSL है और आपका यहाँ पे टैक्सेशन है। तो अगर हम टैक्सेशन की बात करें तो टैक्सेशन आपके लिए स्पेशलाइज पेपर नहीं है, ये बात आप भी समझ रहे हो। अगर टैक्स स्पेशल पेपर होता तो फाइनल से क्यों हटाया जाता। तो इसका मतलब आपको यहाँ पे ये समझना है कि पहले ग्रुप वन तैयार करना है, हालांकि उसके अंदर चार पेपर है, ये ना सोचे, लेकिन ये सोचे कि वो अगर तैयार होगा, उसकी तैयारी अच्छी होगी, वो क्लियर होगा, तो टू को प्रिपेयर करने में और क्लियर करने में आसान रहेगी। जब आपको यही नहीं पता होगा कि कंपनी होती क्या है तो कंपनी के लिए फंड कहाँ से रेज करोगे, कैसे रेज करोगे। जब आप CMSL पढ़ोगे तो उसमें बहुत सारे सेक्शन कंपनी लॉ के हैं और आपको बहुत प्रॉब्लम आएगी। तो मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी, अगर दो में से कोई एक ग्रुप का सिलेक्शन करना है तो पहले ग्रुप वन सिलेक्ट करना, बाद में ग्रुप टू सिलेक्ट करना। उसी के साथ साथ बच्चों अगर Both Group की तैयारी करना चाहते हो तो 30 अप्रैल तक आपका सारा सिलेबस खत्म हो जाता है हमारे अकॉर्डिंग, और उसके बाद पूरा मई मंथ होता है। मई मंथ नहीं हम इसे बोलते हैं, हम बोलते हैं इसको कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं 360।
आप ध्यान दीजिए इस बात पे, 360 घंटे का टाइम लेके चलते हैं, 12 घंटे रोज इंटू 30 मल्टीप्लाई करते हैं तो 360 घंटे मिलते हैं। और बच्चा अगर चाहे तो Both Group बहुत आराम से क्लियर कर सकते हैं, और जिसे क्लियर नहीं करना वो एक साल का टाइम मिल जाए तो भी क्लियर नहीं करता। तो अगर आप प्रिपेयर्ड हो, डेडिकेटेड हो, आपको देना ही है तो you may go for both group in June, और अगर नहीं चाहते तो go for single group and group one. तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और हमारे यहाँ पे फ्रेश बैच स्टार्ट होने जा रहा है बहुत जल्दी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ डेमो लेक्चर्स है जिससे आपको एक आइडिया मिल जाता है कि क्लासेस कैसी है, कैसे ज्वाइन करनी है, तो वो लेक्चर्स आप जरूर देख लीजिए, उसके बाद ही आप इंक्वायरी करिए। Thank you, have a nice day.